नाजरीन, खबरें अब तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से मुल्क के हज़ारों नौजवानों को सरकारी नौकरी का तोहफा दिया। पीएम मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नौवें रोजगार मेले में इक्यावन हज़ार नौजवानों को सरकारी महकमों और इदारों में नए भर्ती होने वाले मुलाजमीन में तकर्रुरी के खतूत तकसीम किए। इस मौके पर पीएम मोदी ने खिताब करते हुए कहा कि आज तमाम उम्मीदवारों को बहुत बहुत मुबारक जिन्होंने आज के रोजगार मेले में तकर्रुरी के खतूत हासिल किए।
आज के इस रोजगार मेले में जिन अभ्यर्थियों को सरकारी सेवा के नियुक्ति पत्र मिले हैं, उन सभी को बहुत बहुत बधाई। आप सभी ने कड़े परिश्रम के बाद ये सफलता हासिल की है। आपका चयन लाखों अभ्यर्थियों के बीच से किया गया है, इसलिए इस सफलता का आपके जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। आज चारों तरफ देश में गणेश उत्सव की धूम चल रही है। इस पावन काल में आप सभी के नए जीवन का श्री गणेश हो रहा है।
उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ दो दिनों के दौरे पर गोरखपुर पहुंचे। गोरखपुर में सीएम योगी ने मदन मोहन मालवीय टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का दौरा किया और नई इंतजामी इमारत का इफ्तिताह भी किया। इस मौके पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने कई प्रोग्रामों में शिरकत भी की। आपको बता दें कि सीएम योगी की आमद को लेकर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे।
बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी परिवारों की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं होती कि वे अपने सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या डिग्री कोर्स को आगे बढ़ा सकें। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने जहां इन संभावनाओं को आगे बढ़ाने में मदद की है, वहीं पीएम इंटर्नशिप की स्कीम और सीएम इंटर्नशिप स्कीम इसमें बड़ी मददगार हो सकती है। हर उस जो तीन महीने छह महीने के किसी सर्टिफिकेट कोर्स के साथ जो युवा जुड़ना चाहता है, एक साल के किसी सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स के साथ कोई जुड़ना चाहता है, इसके लिए इंडस्ट्री के साथ या वहां के प्रशासन के साथ हमारे एमओयू अत्यंत मददगार हो सकते हैं। और मुझे प्रसन्नता है, मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय इस दिशा में इन प्रयासों को आगे बढ़ाने के लिए पूरी सकारात्मक ऊर्जा के साथ कार्य कर रहा है।
हिमाचल प्रदेश के वजीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू और दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर वी के सक्सेना गुज़िश्ता रोज़ पंजाब के अमृतसर पहुंचे। यहाँ उन्होंने पंजाब के वजीर आला भगवंत मान के साथ बागा बॉर्डर पर बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी का जायजा लिया। बागा बॉर्डर पर हिंदुस्तानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्स की जानिब से हर रोज़ बीटिंग दी रिट्रीट की तकरीब मुनक्किद की जाती है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आए लोग इस तकरीब में शिरकत करते हैं। सीएम सुक्खू ने बीटिंग दी रिट्रीट तकरीब में शिरकत करने वाले फौजियों में मिठाई तकसीम की और उनकी बहादुरी और लगन को सराहा। सीएम सुक्खू और एलजी सक्सेना अटारी वाघा बॉर्डर में जीरो पॉइंट पर भी गए। आईजी जालंधर रेंज बीएसएफ और हिमाचल कैडर के आईपीएस अफसर डॉक्टर अतुल फुलझेले ने इस मौके पर वजीर आला सुक्खू और एलजी सक्सेना का इस्तकबाल किया और उन्हें तोहफे के तौर पर एक पौधा भी दिया। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने आज कांग्रेस हेडक्वार्टर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। इस दौरान पवन खेड़ा ने कहा कि पीएम मोदी ने मध्य प्रदेश में अपनी इक्यावन मिनट की तकरीर में चवालीस बार कांग्रेस का नाम लिया। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा 1966 में एक फिल्म आई थी, नींद हमारी ख्वाब तुम्हारे। और क्या कुछ कहा कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने, आइए आपको सुनाते हैं।
प्रधानमंत्री जी चुनावी दौरों पर थे। मध्य प्रदेश से शुरू करें हम। इक्यावन मिनट के भाषण में चौवालीस बार कांग्रेस का नाम लिया। <laughs> 1966, हम में से कोई शायद पैदा नहीं हुआ होगा। 1966 की एक फिल्म थी नींद हमारी ख्वाब तुम्हारे। <laughs> तो, तो मोदी जी को शायद वो फिल्म बहुत पसंद है। जिस राज्य में 19 साल से उनकी सरकार हो, वहां जब चुनाव प्रचार करने जाते हैं, इक्यावन मिनट में 44 बार कांग्रेस का नाम लेते हैं। इस, ये क्या बताता है? ये यह बताता है अपनी सरकार की उपलब्धियों के नाम पे बताने के लिए कुछ नहीं है, जीरो। जहां आप सत्ता में हैं वहां भी आपको कांग्रेस का सहारा लेना पड़ रहा है। ये आपकी राज्य सरकार की हालत है, ये आपकी केंद्र सरकार की हालत है।
मरकजी वजीर अनुराग ठाकुर ने ए आई ए डी एम के के एनडीए से इत्तेहाद तोड़ने के हवाले से बयान दिया है। मरकजी वजीर अनुराग ठाकुर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बीजेपी के साथ इत्तेहाद करने वाली तमाम जमातों को अहमियत दी गई है और खानदान की तरह साथ में लेकर चल रहे हैं। एनडीए इत्तेहाद 2014-2019 में भी मजबूत था और 2024 में भी बीजेपी की हुकूमत बनेगी।
भारतीय जनता पार्टी ने गठबंधन दल जितने भी हमारे रहे, पहले भी और अब भी, उन सबको महत्व भी दिया, साथ भी दिया, एक परिवार के रूप में ही साथ में लेकर चले हैं।
और आगे भी जिस तरह से आपने देखा जेडीएस भी जुड़ा, कई और दल एक के बाद दूसरे जुड़ भी रहे हैं। एनडीए का गठबंधन 2014 में भी मजबूत था, 2019 में भी, और दोनों बार पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई और 24 में भी एनडीए की सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ही बनेगी।
आलमी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के लिए पहला बैनुल अक़वामी रोड शो आज लंदन में होगा। इसके लिए उत्तराखंड के वजीर आला पुष्कर सिंह धामी सीनियर हुक्काम के साथ लंदन पहुंचे। लंदन में एयरपोर्ट पहुंचने पर उत्तराखंड के तारकीन वतन ने पुष्कर सिंह धामी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस दौरान उत्तराखंड के तारकीन वतन ने सीएम धामी के साथ सेल्फी भी ली। सीएम धामी जल्द ही मुनक्किदा होने वाले उत्तराखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में सनतकारों को बुलावा देने के लिए लंदन गए हुए हैं। रियासती हुकूमत सरमायाकारों को रियासत में सयाहत, food प्रोसेसिंग और तालीम के शोबे में सरमायाकारी करने की तरगीब देगी।